हेलो फ्रेंड्स, कल जब हम लाइव सेशन कर रहे थे उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे Asian Paints के बारे में आ रहे थे। Though I was not able to answer that particular question, but जब मैंने वो लाइव चैट फिर से वापस देखी तो बहुत सारे लोगों ने Asian Paints के बारे में बात की थी, क्योंकि मैंने कुछ पॉइंटर्स वहां पे रखे थे कि अगर कोई स्टॉक अपने 52 वीक हाई से या फिर ऑल टाइम हाई से ये फॉल में 20% डाउन है, so then it could be a good candidate for accumulation, यानी कि नया इन्वेस्टमेंट करने के लिए, एवरेज आउट करने के लिए एक अच्छा कैंडिडेट हो सकता है। तो उसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि Asian Paints का स्टॉक क्यों गिर रहा है, तो उसके पीछे का एक सिनारियो समझने की कोशिश यहाँ पे करेंगे, रीजंस में पॉइंट आउट करूंगा, then थोड़ा सा कंपैरिजन उसके कंपिटिटर्स के साथ भी होगा, and finally valuation point of view से क्या नजर आता है इस कंपनी में, ये भी हम डिस्कस करने वाले इस वीडियो में। सो, मैं आप लोगों के साथ एक स्क्रीन शेयर करने वाला हूं। सो, जब तक मैं स्क्रीन शेयर करूं तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो दोस्तों। सो I hope आप लोगों को स्क्रीन नजर आ जाएगी, स्क्रीन मिररिंग मैं कर लेता हूं। Yes, why Asian Paints stock is falling, इसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। सो, जो फर्स्ट रीजन है इसके पीछे का जो मुझे नजर आता है, uh, वो रीजन है ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट जो है, ब्रॉडर मार्केट में uh, जो थोड़ा सा स्लगिशनेस आ गया है, ब्रॉडर मार्केट स्लगिशनेस, तो वो, वो भी एक रीजन यहाँ पे हमें नजर आता है। दो ये जो स्लगिशनेस आया, अभी जो रिसेंट फॉल हमने मार्केट में देखा है फ्रॉम the peak, ये fall almost 7-8% index level पे हुआ है। सो वो उस फॉल की वजह से ये जो Paint Stocks या फिर Asian Paints में वो जो फॉल हुआ है, स्टॉक फॉल, वो और ज्यादा एग्रीवेट हुआ है। This is the first reason we have. Second reason जो है, I think everybody knows that increasing crude oil pricing, increasing crude oil prices. So ये uh, क्यों, इसका इंपैक्ट क्या होता है, तो जैसे आप लोगों को पता है 50 to 60% of the raw material जो यूज होता है पेंट इंडस्ट्री में, Paint Sector में, प्रोडक्शन में, वो क्रूड या फिर उसके डेरिवेटिव से यूज, वो यूज होते हैं यहाँ पे। तो 50 to 60% of the raw material उसके प्राइसेस अगर 28 टू 30% से बड़े हैं वर्ल्ड मार्केट में, तो सीधा सीधा ये जो इंपैक्ट रहेगा ये कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे रहेगा। सो that's why कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे मार्जिन पे अगर इंपैक्ट होता है, प्रॉफिटेबिलिटी कम होती है, so what is going to happen, automatically it will have an impact on the overall valuation of that company, because अगर प्रॉफिट्स गिरते हैं तो अब गिरेंगे नहीं गिरेंगे, will have to wait for some time कि कितना जो प्राइस है, प्राइस राइज होगा वो uh, उसके प्रोडक्ट भी तो वो प्राइस बढ़ाएंगे and then they will pass it on to the consumers. तो वो कितना कंपनी कर पाती है नहीं कर पाती है, I think आने वाला समय हमें बताएगा, but definitely there is a, there is going to be a pressure जो यहाँ पे नजर आता हुआ दिख रहा है हमें। थर्ड रीजन है Birla group, Aditya Birla group. अब इसको निगेटिवली मत लीजिए, because ये ग्रुप ने 5000 करोड़ रुपीस की इन्वेस्टमेंट प्लान, प्लान की है इन Paint Sector एंट्री वो लेने वाले हैं। 5000 crore rupees and paint sector entry, and why it is going to impact more and more to Asian Paints, the reason behind, because इनकी जो एंट्री होने वाली है वो मेजरली डेकोरेटिव पेंट्स में they are planning big things. तो इसके वजह से कंपेयर टू अदर कंपनीज थोड़ा सा प्रेशर Asian Paints पे ज्यादा है और उसके बाद बर्जर पेंट पे भी वो प्रेशर हमें नजर आता है। सो ये एक रीजन है यहाँ पे, क्योंकि डेकोरेटिव पेंट्स ये Asian Paints का Uh, सबसे बड़ा आई थिंक uh, uh, जो प्रॉफिट मेकर है उनके लिए वो डेकोरेटिव पेंट्स ही है, तो इसीलिए but it's not going to happen कि वो आ गए और इमीडिएटली मार्केट शेयर ले लिया एंड वो तबाही मचा देंगे पूरी पेंट इंडस्ट्री में। बट आई थिंक साइकोलॉजिकल ये सारी चीजें वेट होती है, नो डाउट। अब आ, थोड़ी सी बात करते हैं कंपिटिटर्स के साथ, अगर थोड़ा छोटा सा एनालिसिस हम करते हैं यहाँ पे Asian Paints का, तो वो हमें क्या समझाता है। सो, यहाँ पे चार कंपनीज के मैं नाम लूंगा, Asian Paints, Berger Paints, then Akzo Nobel, ये जो कंपनी है उसके बारे में बात करेंगे, and Kansai Nerolac. So Kansai Nerolac, so ये चार कंपनीज का थोड़ा सा कंपैरिजन हम करेंगे रिटर्न पॉइंट ऑफ व्यू से। सो ये मैं अगर वन ईयर के रिटर्न्स अभी भी, मतलब ये इतना फॉल होने के बावजूद Asian Paints के जो वन ईयर के रिटर्न्स है वो 26.7% है, बर्जर पेंट के 20% है, माइनस 8.19% है एक्सो नोबेल, मतलब एक साल के रिटर्न निगेटिव हो चुके हैं एक्सो नोबेल के, and 11% are for Kansai Nerolac. So इतना फॉल होने के बावजूद अगर 26.7% के एक साल के रिटर्न Asian Paints के नजर आते हैं तो it means the outperformance is very high in Asian Paints. तो जो कंपनी बहुत ज्यादा ऊपर जाती है, definitely when the things will turn down, तो वहां पे जो एक्स्ट्रा बीटा होता है, मतलब compare to the other players, अब तो फॉल भी उसका मेजर ही होगा। यहाँ पे अगर दूसरी कंपनी के हिसाब से हम देखेंगे। अब फॉल सिंस पीक, मतलब पीक लेवल जो थी उसकी, ये सारी कंपनीज की रिसेंटली जब मार्केट बहुत ऊपर गया था तो वहां पे ये कंपनीज ने भी अपने ऑल टाइम हाइज को टच किया था, तो वहां पे एशियन पेंट का जो स्टॉक डाउन है वो 20.7% से डाउन है फ्रॉम the peak. मतलब ये जो टेक्निकल टर्म होती है ना bear market, so Asian Paint stock is in bear market technically, because peak से अगर 20% फॉल हो जाता है तो बेयर मार्केट कहा जाता है। So Asian Paint technically bear market में है, so it can be out. मतलब I am not a technical analyst जो इसमें भी ऐसी बातें करूंगा, बट बहुत सारे लोग उसको फॉलो करते हैं, so definitely that can add an added pressure to this particular company. Uh, then अगर बर्जर पेंट की मैं बात करता हूं, so this stock is down by fifty, sorry, 17.57%.
फोर्टीन परसेंट डाउन है from the peak Akzo Nobel and seventeen percent down है सेवनटीन पॉइंट सेवन नाइन कंसाई नेरोलैक। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा uh, जो कंपनी uh, जो स्टॉक फॉल हुआ है, just a second, I will just select the, sorry friends, नई चीजें हमारे लिए। हाँ, सो, सबसे ज्यादा फॉल कहाँ पे हुआ है? asian paints में हुआ है। रीजन बिहाइंड बिकॉज सबसे ज्यादा रिटर्न भी इसी कंपनी ने दिए थे लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में। So that is one more reason why this particular stock is falling more compare to other paint industry stocks. Now थोड़ा बहुत अगर वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हैं तो वैल्यूएशन में नॉर्मली अगर पी रेशियो को हम देखते हैं, so current P ratio is 79.5 current P ratio. अब यहाँ हम वन ईयर का मीडियन पी अगर देखते हैं, मतलब लास्ट वन ईयर में एवरेज पी रेशियो कितना रहा है, थ्री इयर्स में कितना रहा है एंड फाइव इयर्स में एवरेज पी रेशियो इस कंपनी का कितना रहा है, और ये मीडियन नंबर्स में uh, की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे। तो this particular thing also is suggesting a lot of other things. मतलब uh, 82.3 का इसका मीडियन पी रहा है लास्ट वन ईयर का। It means so from valuation point of view ये जो टिपिकली द फर्स्ट uh, जो सपोर्ट होना चाहिए इस स्टॉक का, uh, जो टेक्निकल टर्म्स में लोग यूज करते हैं, दैट्स वाई, तो उसके ये नीचे जा चुका है। थ्री ईयर का मीडियन पी is 62.4 and five years का is 59.1। I am not saying कि ये यहाँ पे जाने वाला है, ये पर्टिकुलर कंपनी का स्टॉक मतलब वहाँ पे गिर जाएगा और इतना पी रेशियो नीचे जाएगा, but definitely these factors are going to play some role. क्योंकि रीजन वैसे एक चीज तो हमें देखनी होगी कि जो लास्ट क्वार्टर था आई थिंक बहुत ही जबरदस्त क्वार्टर था, प्रॉफिटेबिलिटी के एंगल से भी asian paints का प्रॉफिट काफी अच्छे थे, but because of the crude oil ये थोड़ा सा जो सिनारियो है ये स्पॉइल कर सकता है, because operating profit margin company के गिरने वाले हैं। तो ये पर्टिकुलर चीज थोड़ी एग्रीवेट हो सकती है। I am not saying, I am not trying to fear monger, but definitely कि ये आने वाले समय में थोड़ा सा हावी रह सकता है। बट लॉन्गर होराइजन के हिसाब से अगर आप देखोगे, अब क्रूड के प्राइसेस बढ़ते क्यों है? Because of the usage of crude, majorly हम जो ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज होता है। अब वो चीज ये alternate resources, non conventional energy sources, electric vehicles जैसे जैसे आएँगे, सो लॉन्ग टर्म में जो डिमांड है क्रूड की, that is going to go down, या फिर जो एक एक्सपेक्टेशन थी कि बहुत ज्यादा बढ़ सकती है because of the transportation need, fuel need, so वो डिपेंडेंसी कम होगी। सो लॉन्गर टर्म में क्रूड के प्राइसेस नीचे ही रह सकते हैं। सो पेंट इंडस्ट्री के लिए तो क्रूड लगने ही वाला है। सो वो जो एडवांटेज कंपनी को रहेगा लॉन्गर टर्म में, अगर रॉ मटेरियल के कॉस्ट बहुत ज्यादा इन्फ्लेट नहीं होते हैं, सो रॉ मटेरियल कॉस्ट अगर बहुत ज्यादा इन्फ्लेट नहीं हुए, सो इट मींस कि एक विजिबिलिटी काफी अच्छी नजर आ सकती है, प्रेडिक्टेबिलिटी काफी अच्छी हो सकती है कि रॉ मटेरियल की प्राइसेस क्या हो सकते हैं। Short term fluctuations are possible, but over the longer horizon I think company can manage it really well. And that's why with a growing sector जहां पे जो पेनिट्रेशन है या फिर पर कैपिटा कंजम्पशन है पेंट का वो बहुत कम है, तो जैसे जैसे आने वाले समय में डिस्पोजेबल इनकम और ज्यादा बढ़ता जाएगा इकोनॉमी में, so definitely people would like to spend a lot on these thing, जहां पे Paint Sector काफी अच्छा रोल प्ले कर सकता है और इसीलिए ये जो सेक्टर है ये प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड होता है। So there is a reason for that. इसीलिए लॉन्ग टर्म में जैसे हम हमेशा कहते हैं कि अर्निंग विजिबिलिटी कैसी है कंपनी की, तो वो काफी बढ़िया है, मस्त, काफी अच्छा नजर आता है। And growth in the earning वो भी काफी अच्छी तरीके से विजिबल है। तो ये दोनों फैक्टर्स पे मुझे लगता है company overall sector is good, so that's why it should be on your radar. So एक टिपिकल हमने जैसे बोला था कि सौ रुपए से अगर कोई स्टॉक अस्सी रुपए पे आता है, सो डेफिनेटली वो एक्यूमुलेशन का टारगेट बन सकता है। I am not saying to and suggesting you to go and invest everything into this particular stock, but definitely आपके एडवाइजर को पूछ के अगर लगता है, वो बोलता है कि हाँ ठीक है इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए अपने इस कंपनी में, so definitely first allocation one can take. बाकी अगर आपको पोर्टफोलियोज पे कुछ हेल्प चाहिए हम हमारे साइड से, सो investyadnya.in को विजिट कीजिए और वहां जाके you can use the coupon code thank you, because the way you are responding to this channel, we are grateful to you people. So definitely इसी के लिए ये thank you small give away हमारी साइड से हो रहा है। सो 33% का फ्लैट डिस्काउंट आपको हमारे मॉडल पोर्टफोलियोज पे मिलेगा। investyadnya.in विजिट कीजिए, thank you coupon code use कीजिए and you can get this discount done. So ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद।